नमस्ते, मेरा नाम डेविड है और आप The Lallantop देख रहे हैं। आयुष मंत्रालय विवादों में है। इसके सचिव वैद्य राजेश कोटेचा पर एक training session में गैर हिंदी भाषी डॉक्टरों से चले जाने को कहने का आरोप लगा है। यह आरोप Tamil Nadu के योग और नेचुरोपैथी के डॉक्टरों ने लगाया है। इन डॉक्टरों ने इस बात पर आपत्ति जताई थी कि training session अंग्रेजी की जगह हिंदी में किया जा रहा है। इस training session में करीब 300 लोग शामिल हुए थे। Tamil Nadu से 37 प्रतिभागी इसका हिस्सा थे। डॉक्टरों के आरोप के बाद Tamil Nadu के कुछ सांसदों ने सरकार से आयुष सचिव को सस्पेंड करने की मांग की है। हालांकि सरकार की ओर से इस बारे में कोई बयान नहीं आया है। डॉक्टरों के हवाले से डेक्कन हेराल्ड अखबार ने लिखा कि 3 दिन का training session था, लेकिन इसमें केवल 4 सेशन ही अंग्रेजी में थे, बाकी सब हिंदी में थे। उन्होंने बार बार कहा कि ये सेशन अंग्रेजी या दोनों पक्षों की समझ में आने वाली भाषा में कराए जाए, लेकिन किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया। बाद में उनसे कहा गया कि वे सेशन छोड़कर जा सकते हैं। आरोप लगा रहे डॉक्टरों ने आयुष सचिव वैद्य राजेश कोटेचा का एक वीडियो भी रिलीज किया है। इसमें कोटेचा ने कहा कि वे अच्छे से अंग्रेजी नहीं बोल सकते, वे कहते सुनाई देते हैं।
मैं आपको बधाई देना चाहता हूं कि आप इतनी बड़ी संख्या में यहाँ उपस्थित हैं और इतना उत्सुकता से इस कार्यक्रम में आप उपस्थित रहे हैं। मुझे ये जानकारी है पिछले 2 दिनों से ये हेलो जो चल रहा है पिछले 2 दिनों से, वो जिनको इंग्लिश चाहिए वो लीव करेंगे, आती नहीं है। I don't speak English very well, तो मैं तो हिंदी।
इस मामले को लेकर Tamil Nadu के कुछ नेताओं ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। DMK सांसद Kanimozhi ने आयुष सचिव वैद्य राजेश कोटेचा को सस्पेंड करने की मांग की है। उन्होंने आयुष मंत्रालय को लेटर भी लिखा है। उन्होंने ट्वीट किया और सचिव के बयान की आलोचना करते हुए केंद्र सरकार से अनुशासनात्मक कार्रवाई करने को कहा। उन्होंने लिखा, आयुष मंत्रालय के सचिव वैद्य राजेश कोटेचा ने एक training session के दौरान कहा कि गैर हिंदी भाषी प्रतिभागी सेशन से जा सकते हैं। यह बयान हिंदी थोपे जाने के दबदबे को दिखाता है। इसकी कड़ी आलोचना होनी चाहिए। सरकार को सचिव को सस्पेंड कर देना चाहिए और उनके खिलाफ जरूरी कार्रवाई करनी चाहिए। कब तक हिंदी न बोलने वालों को बाहर करने का बर्ताव सहन किया जाएगा? कांग्रेस सांसद karti chidamabaram ने भी Kanimozhi की मांग का समर्थन किया। उन्होंने भी हिंदी बोले जाने की जबरदस्ती को अस्वीकार्य बताया। Tamil Nadu की शिवगंगा सीट से सांसद कार्ति ने लिखा, आयुष ट्रेनिंग में हिंदी के जरिए Tamil Nadu के नुमाइंदों को नजरअंदाज किया। अंग्रेजी न आना समझ आ सकता है, लेकिन हिंदी नहीं जानने वालों को जाने को कहने और हिंदी बोलने पर जोर देने के अहंकार को स्वीकार नहीं किया जा सकता। एक्टर और राजनेता कमल हासन ने भी इस मामले पर अपनी राय व्यक्त की। उन्होंने कहा कि सरकार को सबकी समझ में आने वाली भाषा अपनानी चाहिए। उन्होंने लिखा, आयुष मंत्रालय के अधिकारी हमारी दवाओं को कैसे समझेंगे जब वे हमारी तमिल भाषा को ही नहीं समझते। यह हमारे डॉक्टरों की उदारता है कि उन्होंने उनसे सवाल नहीं किया। सरकार को ऐसी भाषा में काम करना चाहिए जो सबको समझ आए। यह हिंदी सरकार नहीं है, मत भूलिए कि यह भारतीय सरकार है। अगस्त के शुरुआत में भाषा के मसले पर विवाद हुआ था। Kanimozhi ने आरोप लगाया था कि जब उन्होंने एक CISF अधिकारी से तमिल या अंग्रेजी में बात करने को कहा तो उसने सवाल किया कि वह भारतीय हैं या नहीं। मामला सामने आने के बाद CISF ने जांच के आदेश दिए थे। ये Story की थी हमारे साथी शक्ति ने। अगर इस वीडियो को आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए और अब तक आपने हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड करिए। Thank you.
क्या भविष्य में ज़रूरत पड़ने पर हम अपने पड़ोसी से, आसपास के मोहल्ले से, करीब के गांव से बिजली बेच या खरीद सकते हैं?